हाई गाईज मैं विनोत और आप देख रहे हैं टेग गुडी चैनल सो गाईज आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप रेलमी GT Neo 3 में होम स्क्री मोड सेटिंग कैसे करेंगे होम स्क्री मोड सेटिंग करने के लिए आपको सबसे पहले सेटिंग में जाना है सो गाई सेटिंग पर क्लिक करते हैं सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा से नीचे आना है यहां पर आपको Home Screen Lock Screen and Always on Display पर क्लिक करना है। यहां पर आपको First Option मिल जाएगा Home Screen Mode का। So friends, यह हमारा Home Screen Mode Settings आपको इस पर क्लिक करना है। यहां पर friends, आपको नीचे तीन उप्षन मिल जाएगे। So friends, मैं First Option पर क्लिक करता हूँ। First option पे click करने से पहले अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like and share कीजिगा और हमारे चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कीजिगा So friends मैं first option पे click करता हूँ इस पे click करने के बाद यहाँ पे आपको apply वाले option पे click करना है इस पे click करने के बाद यहाँ पे आपको switch all option पे click कर देना है इस पे click करते ही आपके phone में standard mode apply हो गया है यहाँ पे friends आप देख रहे हैं यहाँ मेरी सारी apps मेरी home screen पे आ गई है मुझे sweep up करने की जरूत नहीं है So friends यह तो थो हमारे standard mode अब बात करते हैं second option की Second option ते रहा हमारे drawer mode का So friends में इस पे click करता हूँ इस पे click करने के बाद यहाँ पे आपको apply करने है इस पे click करने के बाद आपको switch all option पे click कर देले है इस पे click करते ही आपके phone में drawer mode apply हो चुग है अब आपको sweep up करना पड़ेगा तब friends आपके app इस तरीके से open होके आईगी So friends ये तो हमारा second option अब बात करते हैं हम third option की Third option दे रेखा हमारा simple mode का So friends में simple mode पर click करता हूँ इस पर click करने के बाद यहाँ पर आपको apply वाल option पर click करना है इस पर click करते ही आपके phone में simple mode apply हो गया और यहाँ पर friends आप देखने हैं यहाँ पर आपको app के size भी काफी बड़े दिखाई दे रहे हैं So guys इस तरीके से आप home screen mode setting कर सकते हैं और guys आप कोई video interesting लगा तो video को like and share कीजिगा और guys ऐसी interesting videos देखने के लिए हमारे channel को ज़रू subscribe कीजिए का तब तक के लिए बाबा टेटा थैंक्यू